बस ये तीन आदतें अपने व्यापार के डियने में शामिल करें देखें रिटेलर सारी दुकान छोड़कर आपके पास ही आएगा आज हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आए हैं जो हर व्यापारी के चिंता और चिंतन दोनों का विशेह होता है सफलता जो अधिकतर व्यापारियों के दिमाग में आता है कि कैसे अपनी दुकान को आगे बढ़ाएं कैसे अपने ग्रहकों को आकरशित करें और दिन, दोगुनी, राच, चोगुनी कैसे बिक्री बढ़ाएं लेकिन आज के इस टॉपिक में हम सिर्फ उन व्यापारियों के बारे में बात करेंगे जो होलसेलर हैं यानि की डिस्रिब्यूटर हैं चलिए जानते हैं कि यदि आप एक होलसेलर व्यापारी हैं तो कैसे रिटेलर्स को आकरशित करें एक wholesaler व्यापारी को अपने व्यापार की सफलता के लिए कौन सी तीन आधतें अपनानी चाहिए हर सफल व्यापार की कोई न कोई आइणटिटी होती है जिसके आधार पर वो दूसरों से अलग होता है साथ ही उस identity की माध्यम से वो अपने competitor पर भारी पड़ता है इसके लिए आप अपने व्यापार की कोई ना कोई identity बनाए आप दूसरों से क्यों बहतर है आदिक Research करें कि market में क्या चल रहा है किसकी demand है और कितनी demand है उस demand की according समस्या और समाधान ढूने और अपने व्यापार की माध्यम से उसे पूरा करें व्यापार कोई भी हो सकता है कोई भी व्यापारी हो वो अपने business के लिए अच्छा करने का सोचता है ऐसे में यदि आप कोई ऐसा business कर रहे हैं जिसमें quality बहुत मायनी रखती है तो आपको अपनी quality पर खास ध्यान देना होगा जिससे आपकी दुकान पर कोई भी retailer आए उसका विश्वास मजबूत हो जाए और उसे जिस quality का product चाहिए वो आप दे सकते हों बिना किसी गड़बर के याद रखें, first impression is the last impression इस formula को follow करके चलेंगे तो आप लंबा खेलेंगे step 2, trade, demand और price पर ध्यान दे आपका business किसी भी चीज़ का हो लेकिन वक्त के साथ जात हर line में कुछ न कुछ परिवर्तन आता रहता है आपको इन ही परिवर्तन पर नजर बनाए रखनी है market में क्या नया trend है उस हिसाब से अपने stock को जमा करना है किसकी कितनी demand है उस demand को ध्यान में रखकर ही stock को जमा करें जिससे नुकसान ना हो याद रखें, retailer कई जगा जाकर आपकी दुकान पर आया होगा फिर उसे जब आप अपने products दिखाएंगे और साथ में उनके price बताएंगे तो retailer दूसरी जगह से compare करेगा जब उसे आपका सामान ठीक लगेगा तब ही वो आगे बात बढ़ाएगा ऐसे में आपको इस चीज का लाब उठाना है अपने product की quality, trending product, demand product के आधार पर अगर आपका product एकदम खरा है तो ही आपके द्वारा बताएगा प्राइस पर retailer interest लेगा पर ना वो कहीं और चला जाएगा तो आपको अपना व्यापार quality, price और demand पर ही बनाना है अधिकतर लोगों को देखा गया है कि जब कोई retailer shop पर आता है तो दुकानदार interest ही नहीं लेता साथ ही जब retailer किसी product के बार में पूछता है तो दुकानदार उसे रूखे मूँ जबाब देता है बस यहीं से retailer उस दुकान से मूँ पहलेता है क्योंकि market में competition बहुत भारी है ऐसे में यदि आपका व्यापार रूखा रहा इसलिए जब एक retailer आपकी दुकान पर आए तो आप उससे खुल कर बात करें चाय या पानी को offer दें उसे ठीक से बैटने के लिए जगा दें फिर जानें कि वो किस तरह का business करता है उसके व्यापार में आपका क्या योगदान हो सकता है फिर वो क्यों आप पर भरोसा करें आदि के बारे में पूरी इस पश्टिता से बात करें उसके बाद ही आप retailer को माल दें इससे आपके व्यापार और उसके व्यापार में एक भरोसे का रिष्टा बन जाएगा फिर retailer आपको भविशे में order देता रहेगा तो दोस्तों यदि आपने अपने व्यापार में इन तीन आदतों को follow किया तो आपका business भारी भर कम मुनाफ़ा बना सकता है और ये सफलता आगे भी बनी रहेगी